दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए गीकी रिशेब चैनल को और दबाईए इस बेल आइकन को ताकि आप देख सबके हमारी वीडियो सबसे पहले दोस्तो इस वीडियो में हम अन्बॉक्सिंग और रिव्यू करेंगे आईटेक के वाइवलेस लेगर टू स्पीकर का और वीडियो के एंवे में आपको बताऊंगा कि क्या आपको इस प्रड़क को लेना चाहिए और नहीं वैलकुम वाइज दिसी वीडियो शब लेट्स चाहूंगा कि मुझे ये प्रड़क्ट मेरे लैट्टोप के साथ फ्री मिला था जो कि मैंने रिलाइंस डिजिजल से प्रोचेस किया था और काफे टाइम से मैं इस प्रड़क्ट को यूज़ कर रहा हूँ तो कुछ इस तरीकिया बोक्स आपको देखने को मिलता है यहाँ पर इसके सारे फीचरस को हाईलाइट किया हुआ है तो चली देखते हैं क्या क्या आपको box के अंदर मिलता है तो ये तो होगे आपका speaker जो की main unit है अब इसको यहाँ side में रख देते हैं और देखते हैं क्या है ये 3.5 mm की aux cable मिलती है और साथ में ये rechargeable cable भी दी गई है और ये instruction manual है तो ये speaker को on करते ही काफी cool lights देखने को मिलती है और ये sound आती है जो की ये indicate करती है कि आप speaker का Bluetooth on हो चुगा है और यहाँ पीछे इसके 3.5 mm का audio jack है और इसी के side में on off का button है और microSD card slot के नीचे USB slot भी है तो यानि कि आप pen drive और microSD card लगा कर के भी गाने सुन सकते हैं और ये micro USB slot है जिसके थुरूआ आप इसको charge कर सकते हैं और 400 mAh की battery इसमें दी गई है और company का ये कहना है कि approach 1.5 hours का play time आपको इसमें मिल जाएगा और साथी में company इसके Bluetooth की range 33 feet बताती है और यहाँ इसका microphone है और एक डम तोप में 4 button देखने को मिलते हैं इन दो button से आप song या FM की station को change कर सकते हैं और इस button से light को control किये जा सकता है इसमें आपको light के 3 patterns मिलते हैं जो कि आप song को चलाते time देख सकते हैं और इस button से आप song को play या pose कर सकते हैं या फिर call को attend, reject, cut या फिर dial भी कर सकते हैं और obvious है ये सबी आप तभी कर सकते हैं जब Bluetooth से connect होंगे और अगर आप बिना Bluetooth से connect हुए इस button को long time प्रेस करते हैं तो आप FM mode में चले जाते हैं तो guys चलिए अब मैं आपको इसकी sound सुनाता हूँ ताकि आपको भी पता चल सके इसकी sound की quality कैसी है तो दोस्तो sound की quality तो आपने सुनी ली अगर बात करें इसकी price की तो आपको आज की date में ये product Amazon से 1720 मिल जाएगा तो दोस्तो अब आप सभी wait कर रहे होंगे मेरे opinion का बढ़ अपना opinion देने से पहले मैं इस speaker की pros and cons आपको बताना चाहूँगा और फिर उनी pros and cons के base पर अपना final opinion दोगा तो गई चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके cons की जैसा की company ये दावा करती है कि इसके bluetooth की range 33 feet है बट वो एकदम गलत है actually में जब हमने ये test किया तो खाली 7 से 8 feet ही इसकी range पाई गई और इसका battery backup भी approach 1.5 hour तक का ही है जो की काफी कम है इसके microphone की quality भी इतनी अच्छी नहीं है तो गई ये थे इसके कुछ cons अब बात करते हैं इसके pros की इस speaker की lighting effects हैं वो देखने में बड़े ही cool लगते हैं और song चलते समय light के तीनो ही pattern बड़े ही stylish लगते हैं जो की गानों की beats के coding up and down move करते हैं और इसमें काफी features भी दिये गए हैं जैसे की call को simply attend, reject, cut यहां तक की redial भी कर सकते हैं और FM का मज़ा भी आप ले सकते हैं तो दोस्तों ये थे इस speaker की कुछ pros and cons अब मेरा मानना तो ये है कि इस price में तो आपको इससे भड़े speakers भी मिल जाएंगे हां अगर ये product आपको 1100 के आसपास मिलता है तो आप इस product को consider कर सकते हैं otherwise मेरी suggestion यही रहेगी कि आप इसको ना ले तो guys ये था i-tech wireless वेकर टोकर review और अगर आप कोई वीडियो अच्छे लगी हो तो इसको like and share दो करना और अगर आपने हमाई चैनल को subscribe नहीं किया तो कर दीजिए और अगर आपकोई भी query station होती है तो आप मुझे नीचे comment के थरूँ बता सकते हैं दोस्तो मिलते हैं आपसे next video में जया हिंद